थोड़ा सा मेरा तबीयत डाउन हो गया था, इसलिए आठवें पार्ट आने में थोड़ा सा एक दिन का डिले हो गया, लेकिन अब मैं आ गया हूँ पेड Blogging Course के आठवें पार्ट के साथ, जिसमें आज हम जानेंगे Advance Competitor Analysis के बारे में। तो जो भी competitor analysis का वीडियो चल रहा है ना, उसमें टाइम टू टाइम मैं बताता हूं कि कैसे आपको डिसीजन मेकिंग करना है डाटा के बेस पे, कि आपके कंपटीटर वाले साइट कौन से टूल्स यूज कर रहे हैं, कौन से प्लगइन यूज कर रहे हैं, कैसा उनका डोमेन है, कैसा उनका डिजाइन है, वो सारा डाटा कलेक्ट करके और कैसे आपको डिसीजन बना के अपने ब्लॉग पे काम करना है। तो उसी कड़ी में ये एक थोड़ा सा एडवांस है, जिसमें और अच्छे तरीके से हम कंपटीटर्स के बारे में जानेंगे, कहाँ वो रैंक कर रहे हैं, कैसे रैंक कर रहे हैं, ये सारी चीज़ आज के वीडियो में जानेंगे। तो आज के वीडियो में आगे बढ़ने से पहले क्या करना होता है आपको पहले ही पता है, बिल्कुल आपको बस लाइक करना है और वीडियो को कंटिन्यू रखना है। देखो मैं कोशिश करता हूँ ना कि अपने एक्सपीरियंस से जितना ज़्यादा आपको सिखा सकूँ वो सिखा देता हूँ, तो आप भी कोशिश करना कि स्किप मत करना, ताकि देखो जब तक आप लाइन बाय लाइन चीज़ें सुनोगे नहीं, समझोगे नहीं, तब तक बातें समझ में नहीं आएगी। बहुत बार कुछ चीज़ें सुन के ही समझ में आती है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। पिछले वीडियो में मैंने एग्जाम्पल के साथ बताया था कि competitor analysis क्यों जरूरी होता है। जैसे मैंने नदी का एग्जाम्पल दिया था कि आपको पता होना चाहिए कि आपकी कैपेसिटी कितना है, आपका हाइट कितना है और आप कितने दूरी तक नदी में जा सकते हो। इससे competitor analysis का पता चल जाएगा कि हमारे कंपटीटर कौन-कौन से हैं। लेकिन आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हमें एग्जैक्टली कहाँ काम करना है, हमें नदी में एग्जैक्टली कहाँ जाना है जहाँ से हमें बेनिफिट मिलेगा। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे Advance Competitor Analysis के बारे में और सारा का सारा फ्री मेथड यूज करेंगे। अब देखो बहुत लोग बोलते हैं कि भैया सेमरस यूज कर लो जो कि सस्ता आता है। भाई बात यहाँ टूल और पैसे का नहीं है, बात यहाँ है कि कितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर रहे हो। फ्री मेथड में आपको मैनुअल मेहनत करना पड़ता है, मैनुअली प्रैक्टिस करना पड़ता है और जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आप अच्छे तरीके से सीखोगे। और मैं अपना सारा पर्सनल मेथड जो पर्सनली मैं अपने साइट के लिए यूज करता हूँ, अपने ब्लॉग के लिए यूज कर रहा हूँ, वही सारे चीज़ बता देता हूँ। टूल के पीछे मत भागो, टूल से कुछ भी नहीं होता है। जब तक आपके पास स्किल नहीं है ना, आप लाखों करोड़ों लगा दोगे कुछ भी नहीं होगा विदाउट स्किल। आप कहाँ पैसे फेंकोगे दोस्त? स्किल रहेगा तभी आपको ये पता रहेगा कि कौन से पॉइंट पर मुझे पैसे लगाना है या कौन से पॉइंट पे मुझे मेहनत करना है। तो यही आज के वीडियो में हम जानेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है जो ट्रेनिंग कंटिन्यू कर रहे हैं कि अपना नीश जो है स्पॉटिफाई है और हमारा जो साइट है स्पॉटिफाई कॉर्नर डॉट कॉम है, जिस पे अभी हमने काम नहीं किया है, बस साइट सेटअप और डोमेन लेके छोड़ दिया है ताकि अभी और competitor analysis कर सके और फिर सारा काम हम इसी साइट पे करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पिछले जो भी competitor analysis के वीडियो है उसमें हमने गूगल का शीट बनाया था, जिसमें हमने सारे कंपटीटर्स का डाटा नोट करा था और ये सारे डाटा हम लोगों ने उसमें नोट करा था कि कैसे क्या काम करना है, और फिर इसके बेस पे थीम और प्लगइन सेट किया था। उसके बाद एक नीच फाइंडिंग सीरीज में मैंने वीडियो किया था किसका, बिग बॉस के ऊपर। तो उसमें हमने क्या बात किया था कि डोमेन कौन सा होना चाहिए, ये कैसे पता चलेगा, तो ये भी आप डिसाइड कर सकते हो डाटा के बेस पे डोमेन और उसके बेस पे साइट का डिजाइन, ठीक है। तो ये पिछले वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार आप देख लो, काफ़ी अमेजिंग वीडियो है जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आखिर काम कैसे हो रहा है, कैसे नहीं हो रहा है। अब एक बार यहाँ जल्दी जल्दी ये सारा डाटा कंप्लीट कर लेते हैं। डॉट कॉम है, डॉट कॉम है, ठीक है, डॉट कॉम है, डॉट कॉम है, डॉट कॉम है, डॉट कॉम है, डॉट कॉम, ठीक है। तो जितने भी कंपटीटर का डोमेन है वो क्या है, डॉट कॉम है। और हम लोगों ने कौन सा डोमेन लिया है, स्पॉटिफाई कॉर्नर डॉट कॉम, ठीक है। तो यही हमें डाटा के बेस पे ये सारी चीज़ों को कंसीडर करना होता है कि कौन सा हम डोमेन लेंगे, कौन सा डिजाइन होगा। अब एक बार डिजाइन का समझ लेते हैं कि डिजाइन इन लोगों ने कैसा किया है, ठीक है। एक बार ये स्पॉटिफाई सॉल्यूशन खोलते हैं, सब सब एक बार सारा खोल लेते हैं ताकि हमें जल्दी जल्दी सारी चीज़ों को करने में आसानी रहेगी, ठीक। तो पिछला जो नीच फाइंडिंग सीरीज है ना, उसका एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं थोड़ा सा। तो ये देखो नॉर्मल है, ठीक है, ये थोड़ा सा कस्टम टाइप का है और नॉर्मल है, कस्टम और नॉर्मल है, ठीक है। और ये कितना है, ये कस्टम है, ठीक है, देख रहे हो डिजाइन, ये भी थोड़ा सा कस्टम टाइप है, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल। ऐसे ही आप सारा डाटा यहाँ पे डाल लोगे ना अपने हिसाब से, मैं ऐसे ही डाल ले रहा हूँ, नॉर्मल नॉर्मल, ये सब चीजें आप लोगों को करना चाहिए था लेकिन मैं कर रहा हूँ, कोई बात नहीं। कस्टम है, ये भी मानिया भी थोड़ा कस्टम है, वीडियो भी थोड़ा, ये हाउ और ये how to use वाला भी जो है ना वो नॉर्मल है। तो ऐसे एक बार ये डाटा हमने हो गया, इसके बेस पे ऑलरेडी हमने डोमेन बुक कर लिया। डिजाइन कैसे करना है वो डिजाइन वाले पार्ट में जानेंगे, लेकिन आज हमारा क्या है वो Advance Competitor Analysis का है। जो भी चीज़ें आपको पहले मैं बता रहा हूँ कि आपको जो भी डाउट आ रहा है कि मैं भैया क्या यूज कर रहा हूँ या मैं क्या यूज करूँ, ये बस डाटा निकाल लेना। वो जैसे डोमेन कौन सा लेना था, ठीक है, थीम कौन सा लेना है, प्लगइन कौन सा लेना है, ये सब एक बार आप डाटा लेके अपने बेस पे एक बार डिसीजन बनाने की आप कोशिश करना ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए। तो आज हम जानते हैं कीवर्ड्स और ये एनालिसिस के बारे में। तो ऑलरेडी हम लोगों ने दो साइट के कीवर्ड्स निकाल लिए थे और कैसे निकाल, एक बार जितने भी साइट हैं यहाँ लिख लेते हैं, स्पॉटिफाई अनब्लॉक, ठीक है, Spotify solution, help unlock, sport मानिया ऑडियो को एक बार बोल्ड कर लेंगे। तो सबको एक बार बोल्ड कर लेंगे और एक बार इसको थोड़ा सा बना लेंगे सही कि थोड़ा सही लगे तो अच्छा लगता है, ठीक है। अब देखो जैसे हम लोग ये कीवर्ड कैसे निकाले थे, आपने अगर पिछले पार्ट देखा होगा तो आपको पता होगा। तो ये सारे डाटा हम लोगों ने फ्री टूल के मदद से निकाला था जिसका नाम है उबेर सजेस्ट, उबर सजेस्ट जो भी उसका नाम है, और इसी से हम लोगों ने सारा डाटा निकाल के ये लिखा था। तो बाकी जो भी बाकी थे मैंने आप लोगों को बोला था करने के लिए, शायद आप लोगों ने किया है या नहीं किया है, जिन्होंने किया है बहुत अच्छा, जिन्होंने नहीं किया है वो वीडियो एक बार देख लो कि कैसे मैं कर रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ सिंपली डोमेन डाल देना है, ठीक है, और यहाँ पे सर्च करना। और देखो इनको क्या करना है, कॉपी टू क्लिप बोर्ड कर लेना है। कॉपी कर लो और इसको सिंपली यहाँ पे आके कहाँ डालना है, यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो ये पेस्ट हो गया। लेकिन यहाँ पे एक चीज आपको और बनाना है, क्या बनाना है वो मैं एक यहाँ पे और यहाँ पे बना देता हूँ, जिसका नाम रखेंगे हम लोग टॉप पेजेस। मतलब इस साइट का टॉप पेजेस कौन से हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम डाटा डालेंगे। तो ये था स्पॉटिफाई अनलॉक्ड अनब्लॉक्ड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आप थोड़ा सा बैक करोगे ना इसको एक बार यहाँ पे बैक, तो यहाँ पे ऊपर ही आपको टॉप पेजेस दिखाई दे रहा है, तो इसी पे आप क्लिक कर लो टॉप पेजेस पे, और इसको क्या करना है, कॉपी टू क्लिपबोर्ड कर लेना है, कॉपी ऑल कर लेना है। और ये स्पॉटिफाई अनलॉक्ड का है, यहाँ पे कॉपी कर लो तो आपको पता चलते जाएगा ना कि ये कौन से साइट है। तो यहाँ पे दस टॉप पेजेस मिल गए, ठीक है। वैसे ही अब अगला फाइंड करेंगे स्पोर्ट स्पॉटिफाई मानिया का, ठीक है। देखो तो यहाँ पे बोल रहा है कि आपका डाटा वो जो फ्री का है वो खत्म हो गया, तो एक बार यहाँ क्लिक करेंगे, ठीक है, कुकीज में जाएंगे और यहाँ पे आके डाटा फिर इसको रिलेट करें, उबर सजेस्ट में फिर जाएंगे वैसे ही हटाने के बाद, ठीक है, और फिर दूसरा साइट डाल के सर्च करेंगे, ओके। अब देखो इसके भी टॉप पेजेस यहाँ पे दिख रहे हैं, इसको copy to clipboard copy all करेंगे, स्पॉटिफाई में जाएंगे, ठीक है, और टॉप पेजेस में आके इसको यहाँ पे दबा और इसका यहाँ पे नाम लिख देंगे साइट है, ठीक है। अब देखो इसका कीवर्ड रह रहा था, कीवर्ड के लिए फिर एक बार बैक करेंगे, व्यू ऑल कीवर्ड्स करेंगे, कॉपी ऑल करेंगे, ठीक है, स्पॉटिफाई में चले जाएंगे, फिर हम अपने कीवर्ड्स में आएंगे, यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे, ओके। अब रह गया स्पॉटिफाई ऑडियो का और how to use Spotify, तो स्पॉटिफाई ऑडियो वाले को यहाँ से कॉपी करेंगे, उबर सजेस्ट में जाएंगे, डाल के सर्च करेंगे, फिर रजिस्टर करने का मांग रहा है, फिर वहीं काम करना है, कुकीज में जाना है, मैनेज कुकीज पे दोनों भाई बहन को और डन करो, फिर रिलोड का ऑप्शन आएगा, फिर से उबेर सजेस्ट के होम पेज पे जाओ और फिर यहाँ के आके साइट डालो और सर्च नहीं हो रहा है। अब जब नहीं हो तो ये सारे data one by one delete कर दो एक बार, अब डन करो, फिर रिलोड करो, उसमें आके उबेर सजेस्ट पे चले जाओ। देखो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, बाकी सारा डाटा ऐसे आ जाएगा, आपको ऐसे ही करना है। और देखो यहाँ पे टॉप पेजेस आ गया, कॉपी कर लो, कॉपी टू ऑल, स्पॉटिफाई में जाओ, टॉप पेजेस में आओ, यहाँ पे डाल डाल देखो स्पॉटिफाई ऑडियो का भी हो गया। अब बच गया इसका कीवर्ड, ठीक है। फिर बैक करो एक बार, इसे जाओ, fab music view all keyword पे जाओ, कॉपी टू क्लिपबोर्ड, ठीक है, कीबोर्ड पे। अब बच गया how to use Spotify, ठीक है, ये लास्ट वाला सेम ऐसे ही करेंगे यहाँ पे आके, बट फिर पता है ना कि वही इशू आएगा इसमें, तो इसलिए हम क्या करेंगे, पहले ही कुकीज में जाएंगे, तो भाई साहब को काट दें, काट रिलोड हो जाए। इसके बाद हम कहाँ जाएंगे, पटेल डॉट कॉम पे जाए, सीधे हमें कहाँ आना है, नीचे आना है, मैं आके उबर सजेस्ट थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे डाल डेली तीन रहता है इधर, लेकिन थोड़ा सा मेहनत करोगे तो आपको ज़्यादा भी मिल सकता है, जैसे कि अभी आपके सामने मैं लेके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से भी मैं टॉप पेजेस यहाँ से निकाल लेता हूँ पहले, copy to clipboard, copy all, top pages में ले जाके पेस्ट कर दे, how to use, ठीक है। अब देखो इसका बच गया फिर कीवर्ड, तो एक बार बैक करेंगे, कॉपी बोर्ड कर लेंगे, ऑल कर और कीवर्ड में डाल। तो इस हिसाब से हमारे सारे जो कंपटीटर्स हैं उनके कीवर्ड्स हमारे पास आ गए।
उनके top pages भी हमारे पास आ गए, एक दो तीन चार साइट के top pages वाले ये हमारे रह गए दो, स्पॉटिफाई सॉल्यूशन और, और स्पॉटिफाई हेल्प। तो ये भी आप इजीली फाइंड कर सकते हो। चलो एक बार फाइंड करके देख लेते। अब देखो आपका मन करे तो यहाँ से ट्रायल भी ले, वो लॉगिन भी करके यूज कर सकते हो। स्पॉटिफाई सॉल्यूशन आ गया, ये कीबोर्ड है, ये रहे top pages, copy all. यहाँ आके मैं top pages में एक बार डाल देता हूँ और इसका नाम रखूँगा स्पॉटिफाई सॉल्यूशन, ठीक है। एक बच गया स्पॉटिफाई हेल्प करके, ठीक है। तो इसको डायरेक्टली आप यहाँ डाल सकते हो और एच टी टी पी एस हटा दो, स्पॉटिफाई हेल्प आ गया, ये top pages है। इसको एक बार क्या करेंगे हम, copy to clipboard, copy all, अपने पास top pages भी आ गए, ठीक है, इसके भी। तो देखो अपने पास ये कीवर्ड का लिस्ट बन गया, top pages का लिस्ट बन गया। अब क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है और इसमें से ये कीवर्ड निकालना है। जैसे यहाँ का कीवर्ड होगा how many devices on Spotify premium, ठीक है। तो ये आपको इसमें से, जैसे ये स्लग है ना, ये स्लग दिख रहा है ना, इसमें से ये आपको निकाल लेना है। आप अपने मन से भी लिख सकते हो या फिर मेरे पास मैंने एक स्क्रिप्ट बना रखा है पाइथन में, वो मैं यूज करता हूँ, ठीक है। तो वो है स्लग वाला, ठीक है। तो इसको मैं एक बार रन कर देता हूँ और जो भी कॉपी किया था उसको मैं यहाँ पे क्या करूँगा, पेस्ट कर लूँगा। यहाँ से सबको कॉपी कर लूँगा और मेरे पास जो स्क्रिप्ट है इसको रन करके यहाँ से मैं पेस्ट कर दूँगा। और जैसे ही मैं पेस्ट करता हूँ सारा देखो कीवर्ड निकल गया स्लग से, ओके। और इसको फिर से मेरे को क्या करना है, यहाँ से मैं ये जैसे जो नाम है यहाँ से कॉपी कर लूँगा, ठीक है। और ये अगर स्क्रिप्ट चाहिए तो मैं नीचे डाल दूँगा या होस्ट कर दूँगा, नीचे बता दो, ताकि आप लोग को भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगा इससे, ठीक है। अब देखो यहाँ से मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आके सीधे पेस्ट कर दूँगा, ओके। तो देखो ऑलरेडी सारे आ गए। अब जो जो भी साइट का नाम है इसको सिर्फ आप लोग को क्या कर लेना है, ग्रीन कर लेना है, ठीक है। ग्रीन कर लिया, स्पॉटिफाई ऑडियो, ये सारे ग्रीन कर लो आप। ये बिल्कुल ही इजी काम है। इससे देखो बहुत लोग बोलेंगे ये सब निकालने से क्या फ़ायदा है दोस्त, निकालने के बाद ही हम पूरा एकदम कंटेंट प्लानिंग करेंगे, कीवर्ड के बारे में जानेंगे, कीवर्ड रिसर्च, कीवर्ड ग्रुपिंग, उसके बाद टॉपिक क्लस्टर, सारा चीज़ देखो यहीं से होगा। जब तक आप डाटा नहीं निकालोगे आपको कुछ समझ में ही नहीं आएगा। तो ये कीवर्ड्स हो गया। अब एक लाइन और बना लेते हैं, यहाँ पे हम इसके ऊपर एक और यहाँ पे हम इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लिखेंगे यूनिक कीवर्ड। अब देखो ऐसा भी हो सकता है ना कि बहुत सारे ऐसे कीवर्ड्स होंगे इसमें जो कि बार बार रिपीट हुए होंगे, तो वो कैसे फाइंड करेंगे, इसका भी मेरे पास एक स्क्रिप्ट है। तो चलिए स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट ही खेलते हैं। देखो यहाँ पे आ गया।
ये कीवर्ड वाला स्क्रिप्ट रन कर दिया। इसके लिए मेरे को क्या करना है, इसको एक बार कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो मैंने इसको कॉपी कर लिया। अब मैं जाऊंगा यहाँ पे सीधे स्क्रिप्ट वाले में और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। जैसे ही पेस्ट कर दूंगा, अरे यार कोई डाटा कोई डाटा नहीं आया, शायद पहले ही ब्लैंक लाइन वो मैंने कर लिया था, ब्लैंक लाइन नहीं करना था, ठीक है। तो आप ब्लैंक छोड़ दो, जो खाली है उसको छोड़ना है, ठीक है। आई थिंक वही इशू आया था। फिर से इसको एक बार रन कराएंगे और यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। हाँ, तो अब देखो यहाँ पे आ गया कीवर्ड्स। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, फिर से कॉपी करेंगे। तो ये सारे यूनिक कीवर्ड्स हैं जो कि बार बार रिपीट नहीं हुए हैं। अगर आप स्क्रिप्ट यूज करोगे तो जल्दी हो जाएगा, नहीं तो ऐसे टाइम लगेगा। अब देखो टोटल कीवर्ड्स कितने हो रहे थे, टोटल कीवर्ड हो रहे थे 67, लेकिन यूनिक हटा के बचे कितने, 59, मतलब बाकी डुप्लीकेट्स थे। तो ये आपको चेक करना है और वन बाई वन आपको इसको क्या कर सकते हो, ग्रीन कर सकते हो। तो ये सारे यूनिक कीवर्ड्स हैं जो आपको इन साइट से मिली है, जो टॉप पेजेस हैं जिन पे इन्होंने काम किया है। मतलब ये कि आप इस पे भी आर्टिकल कैसे करना है, कहाँ कहाँ आर्टिकल कब कौन सा करना है, ये आगे हम लोग कीवर्ड ग्रुपिंग करके जानेंगे, ठीक है। बाकी एक बार ये डाटा मिला लोगे तो सारे यूनिक कीवर्ड आपको मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको यूनिक कीवर्ड मिल गया, कीवर्ड्स मिल गए। अब देखो और भी बहुत सारे कीवर्ड है, अब इसमें से सबको मिला के यूनिक एक फाइंड करते हैं, ठीक है। तो ये कितना है, बीस बीस, ये कितना है, एक दो तीन चार पाँच, बीस पच्चीस सौ है, सौ है। तो इसको भी हम लोग एक बार डाल के देखते हैं अपने स्क्रिप्ट में। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक ही लाइन में सबको एक बार डाल के देख लेते हैं, ठीक है। कंट्रोल टोटल 120 है, ठीक है, 120 है टोटल। एक बार देख लेते हैं हम यहाँ पे, यानी 140 है, 140 है, ठीक है। तो इसको भी एक बार हम लोग स्क्रिप्ट रन करके देख लेते हैं। 140 का 140 हो गया। अब देखो इसमें से अब हम लोग कॉपी करके देखते हैं कि कितना हमें यूनिक मिला है, ठीक है। ये सब डाटा हम लोग नोट करेंगे, ये डाटा हमें बाद में जाके बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये देखो यूनिक इसमें डाल लेते हैं। अब देखते हैं कितना है यूनिक, कितना है, 111 है। तो यही सब अगर डाटा हमारे पास रहेगा ना तो पता चलेगा कि कौन-कौन से कीवर्ड्स पे हमें काम करना है, कैसे आर्टिकल लिखना है, ये सारा चीज़ हमें पता चलते रहेगा। ये है यूनिक कीवर्ड्स। तो ये हम लोग आगे ऐसे निकालेंगे ताकि आगे हमारे लिए हेल्पफुल हो और हम इस डाटा की मदद से बाकी और चीज़ें कर सकते हैं, बाकी और एनालिसिस में थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो एनालिसिस में एक चीज़ यहाँ पे आता है, वो है सिमिलर वेब। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका यूज मैं हमेशा ही करता हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ जाना है और आपको वन बाय वन साइट यहाँ पे डाल के चेक करना है। देखो इसमें बहुत लोग चेक करते हैं, लेकिन हम लोग कुछ अलग चेक करेंगे थोड़ा सा डीपली जाके। इसमें ये देखो रजिस्ट्रेशन मांग रहा है, यहाँ से मैं गूगल से एक बार कर लेता हूँ। तो देखो मेरा ट्रायल ख़त्म हो गया है, लेकिन अगर आप लोगे तो आपको तीस दिनों का ट्रायल भी मिल सकता है। तो ये बात आप एक बार चेक कर लेना। तो मैं यहाँ पे आके एक बार अपनी साइट कोई भी डालता हूँ और एक बार ये एनालिसिस करता हूँ। और देखो ये फ्री एनालिसिस ही है। और यहाँ पे देखो मेरे को क्या देखना है, यहाँ पे आके बिल्कुल ही नीचे चले आना है और आपको देखो ये आइडिया लगा लेना है कि कितना परसेंट ट्रैफिक कहाँ से आ रहा है, बस ये आइडिया लगाना है। और देखो उसके बाद आपको यहाँ नीचे आ जाना है, देखना है कि कंट्री कहाँ कहाँ से ट्रैफिक आ रहा है। ये बस ये आइडिया के लिए है। उसके बाद ऑर्गेनिक सर्च, ये हमेशा देखना कि फिफ्टी परसेंट से ऊपर हो तो अच्छा है, डायरेक्ट ज़्यादा रहे तो उस साइट को इग्नोर करना है। लेकिन अब आता है हमारे काम का चीज़, ये सारे कीवर्ड को हमें नोट कर लेना है। जो भी ये टॉप ऑर्गेनिक कीवर्ड है ना, ये हमें नोट कर लेना है। और ये नोट करने के लिए हम सिंपली हम क्या करेंगे, ये सर्च वाले पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये आते जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम जाके अपने स्पॉटिफाई सोल्यूशन एक बना के उसके नीचे जितने भी टॉप कीवर्ड्स हैं ना सिमिलर वेब के, वो लिखते जाएंगे। तो एक ये हो गया, उसके बाद एक दूसरा है, ये इसको बाद इसमें सर्च कर लेंगे, दो हो गया, तीन हो गया। आपको हर साइट के यहाँ पे पाँच पाँच कीवर्ड मिल जाएंगे, ठीक है, तीन। ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, ये एक्चुअली में रैंक कर रहे होते हैं यही कीवर्ड्स। अगर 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 आप इसको टारगेट करते हो और आपका अथॉरिटी इसके आसपास है तो आप बहुत जल्दी रैंक करोगे, आपके कीवर्ड्स बहुत जल्दी रैंक करेंगे, ठीक है। तो यही चीज़ें हमेशा ध्यान रखना होता है आपको ध्यान से। बहुत लोग ये चीज़ें नहीं देख पाते हैं, इसीलिए उनको दिक्कत। यहाँ से वन बाय वन मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। दो हो गया, how to add when does, ये छूट गया आई थिंक, ये तीन चार पाँच। तो ये हर साइड से आपको पाँच पाँच डाटा निकालना है, आपको ये हमेशा से कर लेना है। आपके जितने भी कंपटीटर है सबके पाँच पाँच डाटा आपको यहाँ से सिमिलर वेब से मिल जाएगा, तो वो आपको निकाल लेना है, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। उसके बाद ये नोट कर लेना है कि सोशल मीडिया से कहाँ कहाँ से ट्रैफिक आ रहा है, तो लिंक्डइन और ट्विटर आ रहा है, ये नोट कर लेना है, ठीक है। अब देखो सेम आपको ऐसे ही दूसरे साइट के साथ कर लेना है, स्पॉटिफाई हेल्प के साथ। अब देखते हैं इसमें कुछ डाटा आता है कि नहीं, ठीक है। देखो यूनाइटेड स्टेट ही है, ऑर्गेनिक ही ज़्यादा है। अब देखो इसके भी आपको लिख लेना है, स्पॉटिफाई प्रोफाइल सर्च है, उसके बाद क्या स्पॉटिफाई एक्सपोर्ट प्लेलिस्ट, ऐसे आप वन बाई खुद से भी लिख सकते हो यहाँ से देख देख के, ठीक है। स्पॉटिफाई यूजर सर्च, तीन हो गया। How long does your Spotify password have to be, जो नहीं दिखे उसको आप सर्च कर सकते हो ऐसे, ताकि आप वो लिख सको। जैसे ये नहीं दिख रहा है, जो दिख जाए वो लिख दो, जो नहीं दिख रहा है उसको आपको सर्च कर लेना है। ये सिंपल चीज़ें हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर ये आप कर लोगे ना तो आपको कभी भी रैंकिंग में कोई इशू नहीं आएगा। अगर ये चीज़ें कर लोगे, बहुत लोग बोलते हैं ना कि भैया ट्रैफिक नहीं आ रहा, रैंक नहीं आ रहा है, तो प्रॉब्लम यही रहता है कि बिना सोचे समझे वो लोग ब्लॉग शुरू कर देते हैं विदाउट किसी एनालिसिस और विदाउट किसी रिसर्च के, उसी पे उनको दिक्कत आता है। वहीं अगर आप प्रॉपर जैसे हम लोग कर रहे हैं, हमने अभी नीच सेलेक्ट किया, उसके बाद पूरा रिसर्च ही कर रहे हैं दो तीन वीडियो से, तो ऐसे ही अगर आप करते जाओगे ना तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखो इसमें सोशल ट्रैफिक कुछ भी नहीं है। देखो सोशल ट्रैफिक हम लोग इसलिए लिख रहे हैं ना कि ताकि हम उसी जगह पे जाके सोशल मीडिया का अपना प्रोफाइल बनाएंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे दिख रहा है ना कि इनको वहीं से ट्रैफिक आ रहा है तो ज़्यादा हेल्प हो रहा है। तो ऐसे चीज़ों को आपको भी कर लेना है। उसके बाद अगर आपको भी कंपटीटर साइट भी निकालना है ना तो यहाँ से आप सिंपली निकाल सकते हो। तो देखो यहाँ पे दो ही कंपटीटर्स हैं। बाकी अगर आपको पूरा वीडियो चाहिए ना ये सिमिलर वेब के ऊपर, तो वो नीचे एक बार कमेंट कर देना, तो मैं उस पर भी कोशिश करूँगा कि पूरा एक मास्टर क्लास ही इस पर बना दूँ कि क्या-क्या हमें देखना है। बेसिकली यही हम दो चीज़ देखते हैं कि कहाँ से ट्रैफिक आ रहा है और फिर कौन-कौन से टॉप कीवर्ड्स पे आ रहा है। तो अगर यही आप टारगेट करोगे ना तो आपको अच्छा खासा हो जाएगा। तो आज के वीडियो में देखो हमने क्या-क्या किया है, एक बार देख लेते हैं। सिमिलर वेब से सब साइट का निकालना है, मैंने दो निकाला है, तीन अब आप लोग निकालोगे दोस्त, तीन या चार जो भी है। उसके बाद top pages हमने निकाला है उबर सजेस्ट से, उसके बाद उसके कीवर्ड्स निकाले हैं, उसमें से यूनिक कीवर्ड्स निकाले हैं। उसके बाद सारे साइट के हम लोगों ने आज कीवर्ड्स निकाला है और उनके यूनिक कीवर्ड्स भी निकाले हैं with the help of script, with the help of script और उबर सजेस्ट। तो उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा और थोड़ा सा प्रैक्टिकली है, और इसको जितना ज़्यादा करोगे ना उतना अच्छे से आपको समझ में आएगा। बाकी देखो पिछला होमवर्क हमने दे दिया है कि ये सारा होमवर्क करो, जैसे नीचे डिसाइड करना, कंपटीटर एनालिसिस। उम्मीद करता हूँ कि ये ऊपर वाले सारे हो गए होंगे। आज का जो टास्क है ना वही है कि सिमिलर वेब से सारे कीवर्ड्स निकालना है, कौन से सोशल प्रोफाइल है, ये सारी चीज़ों को देखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मॉड्यूल जो हमारा होगा, जैसे कि कैसे हमने कीवर्ड फाइंड किया है, तो इनको कीवर्ड ग्रुपिंग करेंगे, इनके कीवर्ड्स के बारे में जानेंगे और इसके बेस पे और हम अनटैप्ड कीवर्ड फाइंड करने की कोशिश करेंगे अगले वीडियो में। उसके बाद ये पूरा जो पेड ट्रेनिंग चल रहा है ना, इसका मैंने एक प्लेलिस्ट बना दिया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके अगर आप ये फॉलो करोगे तो वन बाय वन चीज़ें समझ पाओगे। अगर डायरेक्ट आप आठवां पांचवा पार्ट देखोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जीरो पार्ट से देखो, जीरो वन टू थ्री से, ठीक है।
उसके बाद इस प्लेलिस्ट को आपको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, ताकि शेयर करोगे तभी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाएगी। और आज के वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो, सजेशन हो, फीडबैक हो, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो फिर भी आप नीचे कमेंट करके बताओ कि ये ट्रेनिंग कैसा जा रहा है, आप लोग सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो, क्या इशू है, वो सारा नीचे मुझे बताओगे तभी मेरे को मोटिवेशन मिलेगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जहां भी रहे आप लोग मस्त रहें, स्वस्थ रहें। Thank you so much.